दोस्तों, साल 2020 में जनवरी का महीना था और जब Box Office पर अजय देवगन की फिल्म तानाजी ने खूब धमाल मचाया था और उसके बाद कोरोना की मार ऐसी पड़ी कि सिनेमा हॉल ही बंद हो गए, लेकिन केसेस कम होने के बाद थिएटर्स तो खुले लेकिन फिल्मों को दर्शक नहीं मिले। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं रणवीर सिंह की 83 जो कि आज सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म के पहले दिन के Box Office collection के बारे में हम बात करेंगे, सूर्यवंशी फिल्म के पूरे उनचास दिनों के Box Office collection के बारे में हम बात करेंगे और बात करेंगे अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा के पूरे आठ दिनों के Box Office collection के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, अक्टूबर साल 2021 में देश भर के सिनेमाघरों में पूरी तरह से फिल्मों की रिलीज होने का सिलसिला शुरू हुआ था। थिएटर्स खुलने के बाद सबसे पहले सूर्यवंशी ने दाव चला और फिल्म ने Box Office पर ऐसा तूफान मचाया कि इसके पास इसके आसपास जो भी फिल्में रिलीज हुई थी वो सभी फिल्में आयाराम और ग्याराम साबित हुई। दोस्तों, अगर बात करें फिल्म सूर्यवंशी के Box Office collection की तो इस फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में अड़तालीसवां दिन चल रहा है और आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म अभी भी जबरदस्त कलेक्शन करने में कामयाब हो रही है। इसके अलावा जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सिनेमाघरों में एक से बढ़कर एक हर फ्राइडे को बड़ी फिल्में रिलीज हो रही है। लेकिन सूर्यवंशी की अगर कमाई की बात करें तो इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन 26 करोड़ 50 लाख रुपए की बेहतरीन ओपनिंग की थी और उसके बाद फिल्म ने ऐसा तूफान मचाया कि फिल्म Box Office पर सुपरहिट साबित हुई। वैसे अगर टोटल Box Office collection की बात की जाए तो सूर्यवंशी ने एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का Box Office collection कर लिया है और फिल्म का जो बजट था वो लगभग 180 करोड़ रुपए के आसपास था, लेकिन उससे पहले ही यानी कि रिलीज से पहले ही अपना बजट फिल्म निकाल चुकी थी। Box Office इंडिया पर भी तगड़ी कमाई की है और बात करें अगर पूरे वर्ल्ड की तो पूरे वर्ल्ड में इस फिल्म ने लगभग 300 से भी ज्यादा करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म Box Office पर सुपरहिट साबित हो चुकी है। अब दोस्तों, अगर बात करें यहां पे पुष्पा फिल्म की तो अल्लू अर्जुन और रश्मिका मंदाना की इस फिल्म ने भी दर्शकों को काफी प्रभावित किया है और फिल्म ने Box Office पर अच्छी कमाई करते हुए कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। वैसे फिल्म ने अपने पहले ही दिन इंडिया में 45 करोड़ रुपए का Box Office collection किया था और पूरे वर्ल्ड में इस फिल्म ने अपने पहले दिन सभी लैंग्वेजेस में लगभग 71 यानी कि इकहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की थी। अब दोस्तों, फिल्म का जो छह दिनों का टोटल Box Office collection था इंडिया का वो हो चुका था 145 करोड़ रुपए और फिल्म ने सातवें दिन भी जबरदस्त कलेक्शन करते हुए सात करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म का सात दिनों का टोटल Box Office collection हो चुका है एक सौ बावन करोड़ रुपए। अब दोस्तों, अगर आठवें दिन यानी कि आज की बात की जाए तो आज भी ये फिल्म लगभग आठ से नौ करोड़ रुपए कमाने वाली है और फिल्म का टोटल Box Office collection लगभग 160 करोड़ रुपए होने वाला है इंडिया में। वैसे पूरे वर्ल्ड में 250 करोड़ से भी ज्यादा कलेक्शन कर चुकी है फिल्म पुष्पा और फिल्म Box Office पर ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है।
अब दोस्तों लंबे इंतजार के बाद पर्दे पर आई थी सूर्यवंशी का लाइफ टाइम जो कलेक्शन था वो काफी बेहतर रहा। सूर्यवंशी के बाद सिल्वर स्क्रीन पर एक और बड़ी फिल्म रिलीज होने वाली है। सूर्यवंशी की तरह कोरोना की वजह से इस फिल्म का भी दर्शक बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और यहां बात हो रही है रणवीर सिंह की फिल्म 83 की। जहां दोस्तों देश का सिर्फ गर्व से ऊंचा करने वाली इस मूवी में भारत की क्रिकेट वर्ल्ड कप से जीत हासिल करने की शौर्य गाथा को दिखाया जाएगा। मूवी देखने वालों ने फिल्म की जबरदस्त तारीफ की है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि Box Office पर पहले से ही धूम मचा रही साउथ और हॉलीवुड की फिल्मों के बीच 83 अपना दमखम दिखा, दिखा पाएगी या नहीं। अगर बात करें फिल्म 83 की तो दोस्तों कबीर खान के डायरेक्शन में बनी है ये फिल्म और फिल्म में रणवीर सिंह, Pankaj Tripathi और दीपिका पादुकोण हमें अहम किरदारों में नजर आ रहे हैं। वैसे इस फिल्म को भी पूरे इंडिया में बड़े लेवल पर रिलीज किया गया है। फिल्म का बजट भी लगभग 125 करोड़ रुपए का है और फिल्म को हिट और सुपर हिट होने के लिए 150 करोड़ से ज्यादा की कमाई करनी होगी। लेकिन अगर बात करें पहले दिन के Box Office collection की तो इस फिल्म ने जो Advance booking की है वो लगभग 5 करोड़ रुपए की Advance booking की है। तो इस हिसाब से आज अपने पहले दिन ये फिल्म लगभग 18 करोड़ रुपए कमाने वाली है। 17 से 18 करोड़ रुपए का पहले दिन का Box Office collection होगा इंडिया का फिल्म 83 का। तो दोस्तों आपको इसमें क्या है कहना, आपकी इसमें क्या है राय, कमेंट में जरूर बताइएगा।